जय हिंद दोस्तों, welcome to AP academy. आज हम लोग MAURYA DYNASTY का सेकंड पार्ट करेंगे। लास्ट क्लास में हम लोगों ने MAURYA DYNASTY स्टार्ट किया था, जिसमें सबसे पहले हमने उसकी टाइमलाइन, उसकी कैपिटल और उसके फाउंडर के बारे में पढ़ा। फिर उसके बाद हमने उनके सोर्सेस के बारे में देखा, कहाँ-कहाँ से हमें MAURYA DYNASTY के बारे में पता चलता है। फिर इसके बाद हमने उनके रूलर्स के बारे में पढ़ना शुरू किया, जिसमें हमने सबसे पहले MAURYA DYNASTY के जो फाउंडर थे चंद्रगुप्त मौर्य, उनके बारे में पढ़ा। उसके बाद फिर उनके बेटे बिंदुसार और फिर उनके बेटे अशोक के बारे में। अशोक ने जो सबसे इंपॉर्टेंट और अपनी लाइफ का एकलौता युद्ध जो है वो लड़ा था, Kalinga वॉर। तो Kalinga के युद्ध में जो हुआ था तो उसके बारे में हमने पढ़ा। Kalinga, हालांकि उनका खुद अकेला Kalinga युद्ध नहीं था, लेकिन उनकी जिंदगी का सबसे इंपॉर्टेंट युद्ध जो था वो Kalinga था। Kalinga युद्ध के बारे में हमने पढ़ा। हमने उसके इम्पैक्ट देखे कि उसका इम्पैक्ट क्या पड़ा, अशोक की फिलॉसफी पर क्या पड़ा, उनकी साइकोलॉजी पर क्या पड़ा। फिर इसके बाद हमने अशोक की धम्मा पॉलिसी के बारे में पढ़ा, जिसमें अशोक ने बताया कि किस तरीके से हमें अब फिजिकल कॉन्क्वेस्ट ना करके अब कल्चरल कॉन्क्वेस्ट की तरफ जाना चाहिए। फिर इसके बाद बौद्ध धर्म को किस तरीके से अशोक ने स्प्रेड किया पूरे इंडिया में, हमने उनके मेजर्स देखे कि अशोक ने क्या-क्या मेजर्स लिए थे बौद्ध धर्म को आगे बढ़ाने के लिए। और उसके बाद फिर हमने लास्ट मौर्यन रूलर्स के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने जो सबसे लास्ट रूलर थे MAURYA DYNASTY के वो थे बृहद्रथ, और बृहद्रथ के एक कमांडर इन चीफ थे पुष्यमित्र शुंग। तो उन्होंने क्या किया था, बृहद्रथ जो लास्ट मौर्यन रूलर था उसकी हत्या कर दी थी और वहां से उन्होंने अपनी डायनेस्टी स्टैब्लिश करी थी, जो कि कौन सी डायनेस्टी थी, शुंग डायनेस्टी। तो इस तरीके से मौर्य साम्राज्य का पतन हो गया। अब आज हम जो पढ़ने वाले हैं इस पार्ट में, इस पार्ट में हम मौर्य साम्राज्य का पूरा प्रशासनिक व्यवस्था देखेंगे। मतलब उनका जो प्रशासन चलता था वो कैसे चलता था, उनका पूरे एडमिनिस्ट्रेशंस के बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक, अब इसमें हम देखेंगे कि भाई इनकी जो Mantri Parishad था वो कैसा था, फिर इनकी जो Bureaucracy हुआ करती थी, जो नौकरशाही हुआ करती थी वो कैसी थी। ठीक, जो अब ये जो पूरा MAURYA DYNASTY था ये कितने प्रांतों में बटा हुआ था हम वो भी देखेंगे, कौन-कौन से प्रोविंसेस थे। ये जैसे हमने देखा था कि अवंती था एक, हम देखें जैसे Taxila था, मैंने आपको बताया भी था कि बिंदुसार के जो बड़े बेटे थे सुशीम, वो Taxila के गवर्नर थे, और अगर हम अशोक की बात करें तो वो अवंती के गवर्नर थे। तो ऐसे मौर्य की कितने प्रोविंस गवर्नमेंट हुआ करती थी और उन प्रोविंसेस को चलाने वाला कौन था। ठीक, इसके बाद हम देखेंगे जो है आगे, इसमें हम देखेंगे कि म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन किस तरीके का था। मैंने आपको बताया था मेगस्थनीज ने जो ग्रीक एम्बेसडर था उसने एक किताब लिखी थी इंडिका, उसमें उन्होंने Pataliputra के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बताया था और उन्होंने उस शहर के को, को किस तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन किया जाता है। हम Paura Janpada के बारे में पढ़ेंगे, डिस्ट्रिक्ट और विलेज एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में देखेंगे और इसके अलावा हम इनके मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी देखेंगे। तो आज की क्लास में हमें इनका पूरा एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ना है, MAURYAN ADMINISTRATION। तो लेट्स स्टार्ट। देखिए, जहां तक एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें, ठीक है, प्रशासन की बात करें, देखिए सबसे पहला पॉइंट आपको याद रखना है कि मौर्य साम्राज्य में जो राज व्यवस्था हुआ करती थी वो Monarchy हुआ करती थी। Monarchy का मतलब होता है राजतंत्र, ठीक, Hereditary, ठीक। Hereditary का मतलब होता है कि राजा का बेटा या उनके वंश का ही कोई व्यक्ति राजा बनेगा। मतलब कि जैसे राजा का बेटा राजा बनेगा और उसका बेटा फिर राजा बनेगा। तो इसको क्या माना जाता था? Monarchy, जिसको हम राजतंत्र कहते हैं, ठीक है। ये Hereditary हुआ करता था। जैसे अगर आपने देखा हो कि चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा बिंदुसार जो है वो राजा बना उसके बाद, और बिंदुसार का जो बेटा अशोक था वो उसके बाद राजा बना। तो इस तरीके से क्या हुआ कि एक जो पद्धति थी इनकी ये थी कि इनका जो राजा हुआ करेगा वो एब्सोल्यूट Monarchy सिस्टम होगा, Hereditary होगा, वो उसी राज परिवार से आएगा। सबसे पहला पॉइंट तो ये था, ठीक। इसके बाद अगर हम बात करें, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन की, तो Kautilya के मुताबिक, ठीक है, अगर हम बात करें अकॉर्डिंग टू Kautilya, उन्होंने एक थ्योरी दी थी, Saptang Theory, ठीक। ये थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है, Saptang Theory, ठीक। इन्होंने Saptang Theory में क्या बताया कि एक जो स्टेट होता है या जिसे हम कंट्री कहते हैं आज की डेट में, जिसे हम राज्य कहते हैं, ठीक, एक राज्य के टोटल सात एलिमेंट होते हैं, ठीक। Saptang Theory में उन्होंने ये बताया कि जो एक पूरा राज्य होता है उसके टोटल सात एलिमेंट होते हैं, ठीक। इसका जो सबसे पहला एलिमेंट होता है वो होता है राजा, ठीक। जो राजा हुआ करता है, जो एडमिनिस्ट्रेशन का सुप्रीम हेड हुआ करता है, और सारे जितने भी डिसीजंस होते हैं वो राजा के इर्द गिर्द ही लिए जाते हैं, ठीक है। तो राजा is the ultimate decision authority, ठीक। स्टेट का सबसे पहला एलिमेंट जो होता है वो राजा होता है, ठीक। अब इस राजा को सलाह देने के लिए एक Mantri Parishad होती है जिसको Amatya कहा जाता है, ठीक। क्या बोला गया है उसको? Amatya बोला गया है। ये Amatya क्या हुआ करते थे? ये Mantri Parishad हुआ करते थे और इनका काम था राजा को सलाह देना, ठीक है। राजा को जो भी डिसीजंस लेने हैं उसमें राजा जो थे वो इन्हीं Mantri Parishad से क्या किया करते थे? सलाह लिया करते थे। तो Amatya हुआ करते थे दूसरे एलिमेंट, ठीक। इसके बाद अगर हम तीसरे एलिमेंट की बात करें तो वो था Janapada, ठीक। Janapada का मतलब होता है टेरिटरी, ठीक है, मतलब एक क्षेत्र, ठीक। जनपद मैंने आपको बताया था, जनपद का मतलब क्या होता है? एक पर्टिकुलर क्षेत्र जहां पर एक समान वर्ग के लोग रहते हैं, ठीक, तो उनको जनपद बोला जाता है। तो इसको क्या माना गया, टेरिटरी माना गया। जब जान, आप जानते हैं कि एक राज्य होता है तो उसकी कुछ ना कुछ क्या होती है, टेरिटरी होती है। ठीक, तो तीसरा जो एलिमेंट हुआ करता था वो था जनपद। ठीक, उसके बाद अगर हम चौथे एलिमेंट की बात करें Saptang Theory में, ठीक, तो चौथा हुआ करता था दुर्ग। ठीक, देखिए दुर्ग मतलब बेसिकली क्या हुआ करता था कि आपकी बाउंड्रीज हुआ करती थी, जिससे आप अपने राज्य को कवर करके रखते थे। जैसे आज की डेट में हमारे यहाँ जो है मिलिट्री सेटअप है सारी हमारे बॉर्डर्स पर। ठीक, तो इसका मतलब क्या है कि पहले जो हुआ करता था, पहले का जो राज्य हुआ करते थे उसमें किलेबंदी की जाती थी। किलेबंदी जिससे कि मतलब दुर्ग एक तरीके से बनाया जाता था या बहुत बड़ी दीवार खड़ी की जाती थी जिससे कोई विदेशी आक्रमण करे तो वो हमारे राज्य में ना घुस सके। ठीक है, इसलिए दुर्ग बनाया जाता था। तो राज्य का जो चौथा एलिमेंट हुआ करता था वो था दुर्ग। ठीक, उसके बाद अगर हम पांचवा एलिमेंट की बात करें तो ये था कोष। कोष मतलब जो आ, सरकारी खजाना होता है, ठीक है, जिससे सरकार चलती है, मतलब पूरा जो प्रशासन है वो चलता है, तो एक कोष भी होना चाहिए। ठीक है, जैसे आज की डेट में हमारा एक सरकारी खजाना है जिसको हम कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया कहते हैं, जहां से हमारा पूरा प्रशासन का खर्चा जो है वो चलता है। तो उस टाइम पर भी Kautilya ने ये बताया था कि राज्य का जो पांचवा एलिमेंट होता है वो क्या होता है, कोष होता है। ठीक, उसके बाद अगर हम छठे एलिमेंट की बात करें, ठीक, तो छठा एलिमेंट होती है आपकी सेना। ठीक, देखिए हर राज्य की अपनी एक सेना होती है। ठीक है, तो सेना भी उस राज्य का एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है। ठीक, तो सेना जो होती है वो छठा एलिमेंट होता है। और अगर हम सातवें एलिमेंट की बात करें तो वो होता है मित्र। ठीक, मित्र की अगर हम बात करें तो मतलब जो आपका मित्र हो, ठीक है, मित्र तरीके का, ठीक है, जो आपको सही तरीके से सारी बातें बताए, सारी चीजों को आपको क्लियर करे। ठीक, तो ये टोटल राज्य में, एक राज्य की अगर हम बात करें, एक स्टेट की बात करें, तो इसके सात एलिमेंट ये हुआ करते थे जिसको कहा गया है Saptang Theory. ठीक, तो Kautilya ने जो Saptang Theory दी उसमें सात एलिमेंट जो बताए उसमें राजा, Amatya, जनपद, दुर्ग, कोष, सेना और मित्र, ये इसकी Saptang Theory थी। ठीक, इसके बाद मैंने आपको बताया Amatya के बारे में। ठीक है, Amatya का काम क्या होता था, ये Mantri Parishad हुआ करता था और Mantri Parishad का काम होता था राजा को सलाह देना, मतलब टू गिव एडवाइस। ठीक है, Mantri Parishad का सिर्फ एक काम होता था, राजा को एडवाइस देना। जो भी क्रूशियल डिसीजंस लिए जाएंगे उसमें राजा को एडवाइस देने का काम कौन करता था, Mantri Parishad. ठीक है, अब ये Mantri Parishad की जो एडवाइस हुआ करती थी वो राजा के ऊपर बाध्य नहीं हुआ करती थी। मतलब ऐसा नहीं है कि किसी मंत्री ने कह दिया तो राजा को वो बात माननी पड़ेगी। हाँ, उनकी सलाह ली जाती थी, लेकिन अल्टीमेट डिसीजन लेने का काम किसका था, राजा का था। तो Raja is the ultimate authority. ठीक है, अब राजा कई बार क्या होता था, Mantri Parishad की किसी भी एडवाइस को इग्नोर भी कर सकता था लोगों के भले के लिए।
कई बार ऐसा भी डिसीजन कुछ होता था जिससे अगर लोगों के इंटरेस्ट पर कुछ असर पड़ रहा है तो वो कई बार Mantri Parishad के जो लोग हुआ करते थे उनकी एडवाइस को वो रिजेक्ट भी कर देता था, ठीक है, इग्नोर कर देता था। ठीक, अब इन Mantri Parishad में होता कौन कौन था, अगर हम बात करें, ठीक, ये जो Mantri Parishad था, ठीक, अब इस Mantri Parishad में कौन कौन हुआ करते थे, ठीक है, तो Mantri Parishad में बेसिकली जो टॉप फोर के लोग हुआ करते थे उसमें एक हुआ करता था Prime Minister, ठीक है, जो प्रधानमंत्री हुआ करता था। अगर हम चंद्रगुप्त मौर्य की बात करें तो चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पर जो उनके Prime Minister थे वो थे चाणक्य, Kautilya जिनको हम कहते हैं, वो क्या थे उनके प्रधानमंत्री। ठीक, इसके बाद अगर हम बात करें प्रधानमंत्री के बाद, ठीक है, प्रधानमंत्री के बाद इनको जो हुआ करते थे एक और हुआ करते थे जिनको कहा जाता था Purohit. ठीक, ये Purohit के बारे में मैंने आपको बताया है। Purohit का बेसिकली काम क्या होता था, राजाओं के लिए राजसूय यज्ञ करवाना और दूसरा राजा को सलाह देना। ठीक है, मतलब राजा को एक सही सलाह देना, ये काम होता था Purohit का। ठीक, इसके बाद अगर हम बात करें तो जो तीसरा हुआ करता था वो हुआ करता था Senapati. ठीक, Senapati जो है वो Mantri Parishad में हुआ करता था, जो पूरी राज्य की सेना का संचालन करता था। मतलब जो पूरा जो मौर्य साम्राज्य था उसकी जो सेना का संचालन किया करता था वो उनका Senapati हुआ करता था। ठीक, और इसके बाद अगर हम बात करें तो जो चौथा हुआ करता था वो हुआ करता था Yuvaraj. Yuvaraj मतलब जो, जो राजा हुआ करता था उसका बेटा जो हुआ करता था, जो मतलब अगला राजा बनेगा, ठीक है, तो उसको क्या कहा जाता था, Yuvaraj कहा जाता था। ठीक है, तो हर राजा अपना एक Yuvaraj अपॉइंट करता था, क्योंकि ये पूरे उसको बताना होता था कि भाई मेरे बाद कौन राजा बनेगा, तो वो जो Yuvaraj है वही राजा बना करता था। तो Mantri Parishad में ये चार सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट हुआ करते थे। इसके अलावा भी लोग होते थे, लेकिन ये चार सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट हुआ करते थे। एक होते थे Prime Minister, दूसरे होते थे Purohit, तीसरे होते थे Senapati और चौथे क्या होते थे, Yuvaraj हुआ करते थे। ठीक है, और इन मंत्रियों की जो जिम्मेदारी हुआ करती थी, एक चीज याद रखिएगा, इन मंत्री जो जितने भी मंत्री थे, ठीक है, इनकी जिम्मेदारी या इनका दायित्व तो सिर्फ और सिर्फ राजा के लिए हुआ करता था। मतलब कि इनकी जो लॉयल्टी थी, इनका जो ड्यूटी हुआ करती थी, वो डायरेक्टली किसके लिए रिस्पॉन्सिबल थे, ओनली टू राजा। सिर्फ राजा जो है उसी के प्रति रिस्पॉन्सिबल हुआ करते थे। ठीक है, जो भी वो ड्यूटीज करेंगे। क्लियर? तो आपको थोड़ा एडमिनिस्ट्रेशंस का इंट्रोडक्शन समझ में आया। सबसे पहले तो मैंने आपको बताया कि यहाँ पर राजा की पोजीशन Monarchy थी, एब्सोल्यूट Monarchy, Hereditary थी, मतलब राजा का बेटा ही राजा बनेगा। फिर इसके बाद Kautilya ने जो Saptang Theory दी उसमें एक स्टेट के सात एलिमेंट होते हैं, उसने बताया राजा, Amatya, Janapada, Durg, Kosha, Sena, Mitra. इसके बाद फिर हमने देखा Mantri Parishad हुआ करती थी जिसका काम होता था राजा को एडवाइस देना, लेकिन राजा उनकी एडवाइस को माने ये जरूरी नहीं था। ठीक है, चौथी चीज अगर हम बात करें तो इस Mantri Parishad में कौन-कौन हुआ करता था, तो Mantri Parishad में प्रधानमंत्री, Purohit, Senapati, Yuvaraj ये सब हुआ करते थे। अच्छा, यहाँ पर Mantri Parishad में एक और हुआ करता था जिसका नाम था Paura Janpada, ठीक। ये Paura Janpada के बारे में मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा, ठीक है, क्योंकि Paura Janpada हमको पढ़ना है, एक सेपरेट टॉपिक है। तो Paura Janpada भी क्या हुआ करता था, Mantri Parishad का पार्ट हुआ करता था। क्लियर है। और इनका काम जो था ये रिस्पॉन्सिबल सिर्फ और सिर्फ राजा के प्रति थे, अपनी जितनी भी ड्यूटीज करते थे इनकी जवाबदेही सिर्फ और सिर्फ राजा के लिए हुआ करती थी। क्लियर हुआ ये, ठीक। तो यहाँ पर अगर हम एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो सबसे पहले तो Monarchy हुआ करती थी, एब्सोल्यूट Hereditary. फिर इसके बाद Kautilya के अकॉर्डिंग सात एलिमेंट हुआ करते थे एक स्टेट के Saptang Theory में, राजा, Amatya, Janapada, Durg, Kosha, Sena और Mitra. फिर इसके बाद बात करें तो किंग जो है उनको गाइड करने के लिए एक Mantri Parishad हुआ करती थी, लेकिन लोगों के इंटरेस्ट के लिए वो कई बार उनकी एडवाइस को इग्नोर भी कर सकते थे। इसके बाद बात करें तो जो मंत्री हुआ करते थे Amatya, ठीक, उनमें कौन-कौन हुआ करते थे, तो प्रधानमंत्री होते थे, Purohit होते थे, Senapati होते थे और Yuvaraj होते थे। इसके बाद बात करें इनमें लीडर्स हुआ करते थे Paura Janpada के, ठीक है, ये Paura Janpada मैं पढ़ाऊंगा अभी, ठीक है, इसलिए मैं अभी नहीं बता रहा हूँ, ठीक, आगे पढ़ाऊंगा। तो Paura Janpada के जो लीडर्स हुआ करते थे वो भी इसमें इंक्लूडेड हुआ करते थे। इसके अलावा ये मिनिस्टर्स जो होते थे इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ और सिर्फ, ये जवाबदेही सिर्फ और सिर्फ राजा के प्रति हुआ करती थी, ठीक है, जो भी वो ड्यूटीज करेंगे, जो भी चीजें करेंगे वो राजा के प्रति जवाबदेह हुआ करते थे। क्लियर। तो एडमिनिस्ट्रेशन का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन आपको समझ में आया, ठीक। अब इसके बाद हम देखते हैं कि जो इनकी Bureaucracy हुआ करती थी सेंटर में, उनमें कौन-कौन से जो हैं अधिकारी हुआ करते थे, ठीक है, या हम जिसको कहते हैं नौकरशाही। आज की डेट में अगर हम बात करें तो ब्यूरोक्रेट्स को हम क्या कहते हैं, नौकरशाही, ठीक। तो जो Bureaucracy हुआ करती थी, ठीक है, सेंटर में, वो किस तरीके की हुआ करती थी, कौन-कौन से उसमें जो हैं लीडर्स हुआ करते थे, कौन-कौन से, किनका किनका क्या-क्या काम था, तो हम इसको आगे देखेंगे, ठीक। तो इसके बाद जो हम देखेंगे वो है Bureaucracy at the centre. Centre पर Bureaucracy क्या थी। देखिए, सबसे पहले तो मैंने आपको बताया कि पूरा जो एडमिनिस्ट्रेशन हुआ करता था उसका सिर्फ एक ही न्यूक्लियस हुआ करता था, मतलब सारा एडमिनिस्ट्रेशन एक ही व्यक्ति के इर्द गिर्द चलता था, राजा के इर्द गिर्द, ठीक। तो सबसे पहली बात तो पूरी Centralized bureaucracy थी यहाँ पर, ठीक है, जो पूरा मतलब सेंट्रलाइजेशन था, मतलब ठीक है, सेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है कि पावर सेंटर सिर्फ एक ही हुआ करता था, जो कि राजा हुआ करता था। इसको बोला जाता है Centralized bureaucracy, ठीक। तो Centralized bureaucracy यहाँ पर थी, ठीक। अब कौन-कौन से फंक्शनरीज यहाँ पर थे, ठीक है, और ये सारी बातें मैं कर रहा हूं अकॉर्डिंग टू Arthashastra. Kautilya का जो Arthashastra किताब थी उसके बारे में बता रहा हूं, क्योंकि उसने पूरे मौर्य काल में जो भी एडमिनिस्ट्रेशन या प्रशासनिक सेवा रही है वो उनके किताब में दी हुई है, ठीक। तो सबसे पहले तो इनकी Centralized bureaucracy थी, ठीक।
उसके बाद अगर हम बात करें तो जो Important Functionaries थे अकॉर्डिंग टू Arthashastra of Kautilya, Kautilya के अर्थशास्त्र में जो Important Functionaries के बारे में बताया गया, ठीक है, उसमें सबसे पहले बात करें तो सबसे पहले हुआ करता था Rashtrapal, ठीक है, Rashtrapal, ठीक है। देखिए जो हमारा MAURYAN ADMINISTRATION था, ठीक है, वो आगे मैं आपको बताऊंगा कई सारे प्रोविंसेस में बटा हुआ था, तो हर प्रोविंस का एक हेड हुआ करता था, ठीक है, और उस प्रोविंस का हेड का काम जिसका हुआ करता था वो या तो Rashtrapal या फिर वो viceroy हुआ करता था एक तरीके से, ठीक है, या हम उसको आज की डेट में गवर्नर कहते हैं, ठीक। तो Rashtrapal का काम ही ये हुआ करता था कि उस प्रोविंस को संभालना, ठीक। इसके बाद ये जो दूसरा हुआ करता था Samaharta, ठीक है, इसका काम था रेवेन्यू कलेक्ट करना, कलेक्शन ऑफ रेवेन्यू, ठीक है, मतलब जो भी, मतलब एक तरीके से ये इनका फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करता था। MAURYAN ADMINISTRATION की अगर हम बात करें तो Samaharta क्या हुआ करता था, फाइनेंस मिनिस्टर, इसका काम था रेवेन्यू कलेक्ट करना, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें Sannidhata, ठीक है, ये हुआ करता था चीफ ट्रेजरी ऑफिसर। ये आज की डेट में जो चीफ ट्रेजरी ऑफिसर होता है, ठीक है, ट्रेजरी ऑफिसर, ठीक है, मतलब ट्रेजरी ऑफिसर का मतलब होता है कि जो हमारा जो वो है, क्या कहते हैं, जो सरकारी खजाना हुआ करता था, ठीक है, जहां से पैसा निकलना था, जहां से जहां से सारा प्रशासन चलता था, तो उसका एक अधिकारी हुआ करता था जिसका नाम था Sannidhata, उसको बोला जाता था Sannidhata। तो ये क्या हुआ करता था, चीफ ट्रेजरी ऑफिसर। इसके बाद अगर हम बात करें तो कुछ और भी ऑफिसर्स हुआ करते थे, जैसे अगर हम बात करें Vyavaharika, ठीक है, Vyavaharika बेसिकली हुआ करता था आपका चीफ जस्टिस, ठीक है, Vyavaharika हुआ करता था आपका चीफ जस्टिस, मतलब मुख्य न्यायवाची, ठीक है, जिसे आज की डेट में हम चीफ जस्टिस कहते हैं, ठीक है। इसका काम होता था न्याय करना, ठीक। लेकिन यहां पर भी ये जो Vyavaharika हुआ करता था, ये चीफ जस्टिस सिविल मैटर के लिए हुआ करता था, ठीक है, मतलब जो सिविल मैटर्स हुआ करते थे उसके लिए जो चीफ जस्टिस हुआ करता था उसको बोलते थे Vyavaharika. और ठीक है, और ये जो Pradeshta था, ठीक है, ये जो Pradeshta हुआ करता था, ठीक है, ये चीफ जस्टिस हुआ करता था क्रिमिनल केसेस के, ठीक है, मतलब जो क्रिमिनल केसेस हुआ करते थे उनके लिए जो चीफ जस्टिस हुआ करता था उसको Pradeshta कहते थे, और जो सिविल मैटर्स के लिए जो चीफ जस्टिस हुआ करता था उसको बोला करते थे Vyavaharika, ठीक। उसके बाद अगर हम बात करें तो ये जो Pradeshika हुआ करता था, ठीक है, Pradeshika बेसिकली आज का जो डीएम है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, ठीक, आज का जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है, जो आईएएस अफसर होता है जिसको हम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कहते हैं, डीएम, ठीक है, उस टाइम पर इसको बोला जाता था Pradeshika, ठीक। और आप जानते हैं कि डीएम जो है वो एक जिले का सबसे बड़ा प्रशासनिक अधिकारी होता है, ठीक है, तो उस टाइम पर जो हुआ करता था जिले का वो हुआ करता था Pradeshika, ठीक है, जो आज का क्या हुआ करता था, डीएम। इसके बाद अगर हम बात करें तो एक हुआ करते थे Rajukas, ठीक है, Rajukas ये लोग कौन हुआ करते थे? ठीक है, अगर हम Rajukas की बात करें तो ये बेसिकली लैंड रेवेन्यू को कलेक्ट करने वाला हुआ करता था, मतलब आज की डेट में जो पटवारी करता है, आज की डेट में जो हमारा पटवारी होता है, ठीक है, पटवारी का काम क्या होता है? लैंड की जितनी भी लिमिट्स हैं उसको मेजर करना, सारी चीजों को तय करना और लैंड रेवेन्यू को कलेक्ट करना। ठीक, तो ये काम पटवारी का हुआ करता था। ठीक है, तो एक तरीके से आज के युग में जिसे हम पटवारी कहते हैं, इनके टाइम पे क्या हुआ करता था? Rajukas हुआ करता था। इसके बाद अगर हम बात करें धम्मा महामत्रास, ठीक है, मैंने आपको बताया था कि ये धम्मा महामत्रास किसने बनाया था? अशोक ने बनाया था। ठीक, अशोक ने ये यूनिट क्यों बनाई थी कि इस यूनिट में जो भी लोग काम करेंगे उनका एक ही काम होगा, बौद्ध धर्म का प्रचार करना। मैंने आपको बताया था धम्मा महामात्रास जो बनाया गया था वो बौद्ध धर्म को प्रचार करने के लिए एक यूनिट बनाई गई थी अशोक के द्वारा। ठीक, तो धम्म महामात्रास का काम क्या होता था? बौद्ध धर्म का प्रचार करना, बस। इसके बाद अगर हम बात करें तो अगला जो हुआ करता था वो हुआ करता था Nagarika. ठीक है, Nagarika का मतलब ये हुआ करता था कि जो एक तरीके से कहा जाए चीफ ऑफ टाउन, ठीक है, शहर का जो चीफ हुआ करता था उसको बोला करते थे Nagarika. ठीक, तो इसको क्या बोला करते थे? चीफ ऑफ टाउन। ठीक, इसके बाद अगर हम बात करें तो Sitadhyaksha, ठीक है, Sitadhyaksha, ठीक है, ये बेसिकली हुआ करता था आपका एग्रीकल्चर लैंड ऑफिसर। ठीक है, मतलब जो कृषि होती है जिन लैंड पर, उनका जो ऑफिसर हुआ करता था वो हुआ करता था Sitadhyaksha. ठीक है, तो ये हुआ करता था एग्रीकल्चर लैंड ऑफिसर। ठीक है, आपको ये सारी चीजें याद रखनी है क्योंकि कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक, तो ये जो Sitadhyaksha हुआ करता था इसका काम था एग्रीकल्चर लैंड ऑफिसर हुआ करता था ये। ठीक है, जो कृषि हुआ करती थी जिन लैंड पे उसका अधिकारी हुआ करता था। इसके बाद अगर हम बात करें तो अगला जो है वो है Pratihara. ठीक है, Pratihara बेसिकली हुआ करता था द्वारपाल जो हुआ करते थे। देखिए आपने देखा हो पहले के समय में राजाशाही में द्वारपाल हुआ करते थे जो मुख्य द्वार पर खड़े रहते थे। तो ये जो Pratihara हुआ करता था ये उन द्वारपाल का चीफ हुआ करता था, तो चीफ ऑफ द्वारपाल। ठीक, द्वारपाल का चीफ हुआ करता था Pratihara. ठीक है, तो आपको याद रखना है Pratihara कौन हुआ करता था? द्वारपाल का चीफ हुआ करता था। ठीक, इसके बाद अगर हम बात करें तो अगला जो हुआ करता था वो हुआ करता था Shukadhayksha, Shukadhayksha का, ठीक है, दक्षिया। ठीक, ये बेसिकली हुआ करता था टोल ऑफिसर, ये टोल लेने का काम करता था, इसका काम था टोल कलेक्शन। देखिए उस टाइम पर भी क्या हुआ करता था, आपके राज्य में अगर कोई सामान आएगा, ठीक, तो वहां पर टोल लगा करता था, टैक्स लगा करता था। तो वही जो टोल लिया करता था उसका कलेक्शन कौन किया करता था? ये Shukadhayksha.
ठीक, इसके अलावा Akshapatala, ठीक है, ये भी एक ऑफिसर हुआ करते थे। ठीक, इनके बारे में कोई विशेष जानकारी नहीं है कि इनका काम क्या हुआ करता था, तो ये भी मतलब कुछ ना कुछ ब्यूरोक्रेट्स में ही कुछ ना कुछ काम रहता था इनका। फिर इसके बाद अगर हम बात करें तो और दो ब्यूरोक्रेट्स हुआ करते थे, Panyadhyaksha और Akaradhyaksha. ठीक है, तो ये सारे क्या हुआ करते थे, ये ब्यूरोक्रेट्स हुआ करते थे। ठीक है, इसमें से कुछ के जो हैं एग्जैक्टली उसका क्या काम हुआ करता था वो एग्जैक्टली आइडिया नहीं है, क्योंकि वो उतना मेंशन नहीं किया हुआ है, but they are also the part of the bureaucrats. ठीक है, तो ये Bureaucracy हुआ करती थी सेंटर की, और Centralized bureaucracy चलती थी, मतलब जो न्यूक्लियस हुआ करता था वो कौन हुआ करता था, राजा। सारी चीजें जो कुछ भी होती थी वो सब राजा के इर्द गिर्द चलती थी। क्लियर, तो ये था Bureaucracy एट दी सेंटर। ठीक, अब इसके बाद हम देखेंगे कि जो पूरा MAURYA DYNASTY थी ये कितने प्रोविंस में बटी हुई थी। प्रोविंस मतलब आज की डेट में जैसे हमारा इंडिया में आज की डेट में 28 स्टेट्स हैं, ठीक है, और 8 यूनियन टेरिटरीज है। इसका मतलब क्या है कि हमारा जो भारत देश है वो 28 राज्यों में और 8 यूनियन टेरिटरीज में बटा हुआ है। तो वैसे ही उस टाइम पर भी जो मौर्य साम्राज्य हुआ करता था उसकी कुछ प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स भी हुआ करती थी, मतलब कुछ प्रोविंसेस में वो बटा हुआ करता था। तो अगर हम बात करें MAURYA ADMINISTRATION की, ठीक है, तो जो पूरा मौर्य एम्पायर था ये टोटल 5 प्रोविंसेस में बटा हुआ था। जो पूरा एम्पायर था वो किसमें बटा हुआ था, 5 प्रोविंस में बटा हुआ था। ठीक है, अब हम एक एक करके सारी प्रोविंस देखेंगे कि कौन-कौन सी प्रोविंस हुआ करती थी और उनकी राजधानी क्या हुआ करती थी। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो Provincial Government में जो पूरा मौर्य एम्पायर था वो 5 प्रोविंसेस में बटा हुआ था। ठीक है, टोटल 5 प्रोविंस थे, आपको ये याद रखना है। सबसे पहला जो हुआ करता था वो हुआ करता था Uttarapatha, ठीक है, जिसकी कैपिटल हुआ करती थी Taxila. आपको याद होगा बिंदुसार का जो बड़ा बेटा था सुशीम, ठीक है, उसको यहीं का गवर्नर बनाया गया था Uttarapatha का, जिसकी कैपिटल क्या हुआ करती थी, Taxila हुआ करती थी। दूसरा जो प्रोविंस हुआ करता था वो हुआ करता था Prachi, ठीक है, इसकी कैपिटल होती थी Pataliputra. ठीक है, यहां पर राजा स्वयं बैठता था। ठीक है, तो Prachi जो था वो कैपिटल था और उसकी कैपिटल क्या हुआ करती थी, Pataliputra. उसके बाद अगर हम बात करें तीसरा जो हुआ करता था वो हुआ करता था Avantirashtra. ठीक, हमारे यहाँ मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में जो अवंती महाजनपद थी, वो जो अवंती जो है उसको मिला लिया गया था मौर्य साम्राज्य में, तो Avantirashtra भी एक प्रोविंस हुआ करती थी जिसकी कैपिटल क्या थी, Ujjain. आपको याद होगा जब मैंने आपको बताया था बिंदुसार के बारे में, तो बिंदुसार का जो दूसरा बेटा था अशोक, वो Avantirashtra का ही गवर्नर बना के भेजा गया था, जिसकी राजधानी क्या थी, Ujjain. इसके बाद बात करें चौथा जो हुआ करता था वो हुआ करता था Kalinga. ठीक, Kalinga जो है वो अशोक ने जीता था। Kalinga युद्ध के बाद अशोक ने Kalinga को जो है वो मौर्य साम्राज्य में मिला लिया था और इसकी जो कैपिटल हुआ करती थी वो हुआ करती थी Toshali. ठीक, तो Toshali जो है वो इसकी कैपिटल Kalinga की हुआ करती थी। इसके बाद जो पांचवा प्रोविंस हुआ करता था वो हुआ करता था Dakshinapatha.
ठीक, Dakshinapatha जो है वो पांचवा प्रोविंस हुआ करता था और इसकी जो कैपिटल हुआ करती थी वो हुआ करती थी सुवर्णगिरी, स्वर्णगिरी, ठीक है, स्वर्णगिरी जो हुआ करती थी वो कैपिटल हुआ करती थी। तो आपको ये पांचों प्रोविंस याद रखनी है और इनकी कैपिटल याद रखनी है। Uttarapatha की कैपिटल तक्षशिला हुआ करती थी। Prachi की अगर हम बात करें तो उसकी कैपिटल पाटलिपुत्र होती थी। Avantirashtra की बात करें तो उसकी कैपिटल उज्जैन होती थी। Kalinga की बात करें तो तोसली होती थी। और अगर Dakshinapatha की बात करें तो सुवर्ण, सुवर्णगिरी, स्वर्णगिरी ये कैपिटल हुआ करती थी। अब हर प्रोविंस के लिए एक वाइसरॉय या फिर हम कहें कि एक गवर्नर अपॉइंट किया जाता था। ठीक, अब ये गवर्नर या तो राजा का बेटा होगा, ठीक है, राजा का बेटा या उनके रिश्तेदारी में कोई होगा, रॉयल ब्लड जिसे हम कहते हैं, या फिर वो कोई अदर पर्सन भी हो सकता था। ठीक, अब जैसे हम बात करें तक्षशिला में जो था वो राजा का बेटा था सुशीम, ठीक, फिर जो उज्जैन में था वो भी राजा का बेटा हुआ करता था। ठीक है, लेकिन जरूरी नहीं है कि राजा के बेटे को ही बिठाया जाता था, कई बार अदर पर्सन्स को भी क्या किया जाता था, बिठाया जाता था। ठीक, तो जो अदर पर्सन्स को बिठाया जाता था उसको बोला जाता था महामतास। मतलब जो अदर पर्सन्स को बिठाया जाता था उसको बोला जाता था महामतास, मतरास, ठीक है, महामतरास, ठीक है, जो अदर पर्सन्स को बिठाया जाता था। लेकिन अगर कोई व्यक्ति रॉयल ब्लड का है, मतलब जैसे उनका बेटा है या उनका कोई रिश्तेदार है, अगर उनको बिठाया जाता था तो उनको क्या बोला जाता था, कुमारा महामत्रास, कुमारा महामृतास। ठीक, तो जो राजा का या राजा का रॉयल ब्लड का हुआ करता था उसका नाम हुआ करता था कुमारा महामृतास, और जो अगर नॉर्मल पर्सन हुआ करता था तो उसका हुआ करता था महामृतास। ठीक, तो बेसिकली यहाँ पर हर प्रोविंस को एक वाइसरॉय लीड करता था। ठीक है, या तो वो प्रिंस हुआ करता था रॉयल ब्लड का जिसको हम कहते थे कुमारा महामत्रास, और या फिर अदर पर्सन हुआ करता था जिसको बोला करते थे महामत्रास। ठीक, अब इनका काम ये होता था कि इस अपना जो प्रोविंस है, ठीक है, उसमें जितने फ्यूडिटरीज हैं उन पर भी नजर रखे। ठीक है, इनका काम वहां पर पूरी तरीके से, एक तरीके से कहा जाए तो एक स्टेट का चीफ मिनिस्टर, या हम आज की डेट में कहें इनके टाइम पर इलेक्शन तो होता नहीं था, तो आज की डेट में हम उसको बात करें गवर्नर के रूप में। ठीक है, तो ये बेसिकली गवर्नर का काम ये होता था कि उस प्रोविंस की जितनी भी चीजें हैं उसको वो हैंडल करे। ठीक है, और ये क्यों बांटा गया था, क्योंकि मौर्य साम्राज्य इतना बड़ा साम्राज्य था कि एक्सट्रीम सेंट्रल अथॉरिटी काम नहीं कर सकती थी। कहीं ना कहीं उनको एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, कार्यवाहन के लिए प्रोविंसेस में बांटना पड़ा। जैसे आज की डेट में हमारे देश में जो 28 राज्य बने हैं वो क्यों बने हैं, ताकि एडमिनिस्ट्रेशन देश का ठीक से चल सके। ठीक, तो ये प्रोविंसेस हुआ करते थे। क्लियर हुआ आपको? तो मौर्य एम्पायर में टोटल 5 प्रोविंस हुआ करते थे। सभी प्रोविंस की कैपिटल आपको याद रखनी है, क्वेश्चन कोई भी पूछा जा सकता है।
ठीक है, कि कौन कौन सी कैपिटल, कौन कौन सी प्रोविंस हुआ करती थी। ठीक, तो ये था Provincial Government के बारे में। अब इसके बाद जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन। म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन मतलब शहरी में, शहर में जो एडमिनिस्ट्रेशन हुआ करता था वो किस तरीके से हुआ करता था, कितने पार्ट में बटा हुआ था, ये हम इसके बाद देखेंगे। तो आई होप कि आपको Provincial Government समझ में आया। पांच प्रोविंस हुआ करती थी और हर प्रोविंस का एक viceroy हुआ करता था, वो या तो रॉयल ब्लड का हो या अदर पर्सन हो, और उनका काम एक और भी था कि वो फ्यूडेटरीज या फ्रंटियर पीपल्स पर नजर रख सके। तो ये था Provincial Government. इसके बाद हमारा जो आता है वो आता है म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक, अब देखिए मौर्य साम्राज्य के म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन की जो जानकारी है ना, वो सबसे ज्यादा जानकारी जो मिलती है वो मेगस्थनीज की इंडिका वाली किताब से मिलती है। मेगस्थनीज कौन था? मेगस्थनीज जो था वो ग्रीक एम्बेसडर था। ठीक है, आपको याद होगा सेल्यूकस निकेटर ने अपना एक ग्रीक एम्बेसडर भेजा था मेगस्थनीज। ये किसके कोर्ट में आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में। ठीक, तो यहां पर वो रहा और उसने वहां पर जो राजधानी थी पाटलिपुत्र, उसके एडमिनिस्ट्रेशन को ठीक से स्टडी किया, समझा, और उसके बाद अपनी किताब में एक्चुअली में उसने सिर्फ पाटलिपुत्र के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बताया कि पाटलिपुत्र का एडमिनिस्ट्रेशन किस तरीके से चलता था। ठीक है, तो उसने ये अज्यूम कर लिया था, प्री अज्यूम कर लिया था कि बाकी जितने भी शहर रहे हैं, उन जितने भी टाउन रहे हैं, वहां पर भी सिस्टम यही हुआ होगा। ठीक है, जैसा पाटलिपुत्र का एडमिनिस्ट्रेशन हुआ करता था। अब इसके अकॉर्डिंग पाटलिपुत्र का एडमिनिस्ट्रेशन जो था पूरा, ठीक है, वो कंट्रोल करने के लिए एक कमीशन बनाया गया था। ठीक, एक कमीशन बनाया गया था जिसका नाम था म्यूनिसिपल कमीशन। ठीक, एक कमीशन बनाया गया था म्यूनिसिपल कमीशन, ठीक है, जिसका काम था कि शहर में पूरा एडमिनिस्ट्रेशन को वो कंट्रोल कर सके। अब इस म्यूनिसिपल कमीशन में आपको याद रखना है टोटल थर्टी मेंबर्स हुआ करते थे। टोटल कितने मेंबर्स हुआ करते थे? थर्टी मेंबर्स हुआ करते थे, जिनका काम था, ठीक है, जिनके सबके अलग अलग काम थे। ठीक है, इन थर्टी मेंबर्स को जो है टोटल छह बोर्ड्स में बांटा गया था। ये जो थर्टी मेंबर्स थे म्यूनिसिपल कमीशंस के, ठीक है, इनको टोटल क्या था, टोटल सिक्स बोर्ड्स में बांधा गया था। ठीक है, इसमें जो स... और हर बोर्ड में कितने मेंबर्स थे? पांच मेंबर्स थे। ठीक, क्योंकि टोटल थर्टी मेंबर्स थे तो इनको छह बोर्ड्स में डिवाइड किया गया था। हर बोर्ड का काम अलग अलग था। ठीक है, हर बोर्ड का काम जो था वो अलग अलग था। तो जो म्यूनिसिपल कमीशन है उसमें टोटल थर्टी मेंबर्स थे, जिसको छह बोर्ड्स में डिवाइड कर दिया और फाइव ईच, मतलब हर बोर्ड में पांच मेंबर्स हुआ करते थे और हर बोर्ड का अपना एक स्पेसिफिक काम हुआ करता था। ठीक है, तो यहां पर आपको हर एक बोर्ड का काम देखना पड़ेगा कि किस बोर्ड का क्या काम हुआ करता था। तो सबसे पहले बात करें तो मैंने आपको बताया कि मेगस्थनीज ने जो था अपनी किताब इंडिका में पूरे इलेबरेटली डिस्क्राइब किया पाटलिपुत्र में किस तरीके का एडमिनिस्ट्रेशन चलता था।
ठीक। और इसने ये प्रिज्यूम कर लिया कि जो अदर शहर, जो अदर टाउन्स हुआ करते थे उनमें भी एडमिनिस्ट्रेशन इसी तरीके से चला करता होगा, ठीक। तो अब हम बात करें तो हमें जो पूरी जानकारी म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन की मिलती है वो मेगस्थनीज की इंडिका किताब से मिलती है। तो अकॉर्डिंग टू हिम उसने बताया कि जो पाटलिपुत्र था उसको कंट्रोल करने के लिए एक म्यूनिसिपल कमीशन बनी, ठीक है, जिसमें थर्टी मेंबर्स हुआ करते थे, ठीक है, और उनको छह बोर्ड में डिवाइड किया और फाइव मेंबर्स ईच, मतलब उसके छह बोर्ड बनाए और उसमें हर बोर्ड में कितने मेंबर्स थे, पांच मेंबर्स। अब वो छह बोर्ड कौन कौन से थे, तो सबसे पहला बोर्ड जो हुआ करता था उसका काम था इंडस्ट्रियल आर्ट्स, ठीक है, मतलब शहरों में जो इंडस्ट्री वगैरह लगी हुई है उनकी चीजों को हैंडल करना का काम पहले बोर्ड का था। तो इंडस्ट्रियल आर्ट्स का जो काम था वो किसका था, फर्स्ट बोर्ड का। इसके बाद अगर हम सेकंड बोर्ड की बात करें तो इसका काम था फॉरेनर्स के रिलेटेड कंसर्न करना। देखिए बहुत सारे फॉरेनर्स भी उस टाइम पर आया करते थे, ठीक है, तो राज्य में जो फॉरेनर्स आया करते थे उनसे रिलेटेड कोई भी चीजें होती थी तो उसको कौन कंट्रोल करता था, सेकंड बोर्ड, जिसका काम था कंसर्न विद दी फॉरेनर्स। इसके बाद अगर हम बात करें जो तीसरा बोर्ड हुआ करता था, ये काफी इंपॉर्टेंट बोर्ड हुआ करता था क्योंकि ये जो था ये बर्थ और डेथ का रजिस्ट्रेशन करने का काम करता था। आज की डेट में भी अगर हम देखें तो जो बच्चा जन्म लेता है या किसी की मृत्यु होती है तो बर्थ सर्टिफिकेट और डेथ सर्टिफिकेट कौन इशू करता है, नगर निगम इशू करता है। तो उस टाइम पर भी ये प्रथा थी। तीसरा बोर्ड जो हुआ करता था वो बर्थ की और डेथ के रजिस्ट्रेशन को से रिलेटेड हुआ करता था। मतलब एक तरीके से म्यूनिसिपल कमीशन का ये भी काम था जो आज की डेट में भी है कि बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट को वो इशू करे। तो ये काम हुआ करता था किसका, थर्ड बोर्ड का। उसके बाद जो चौथा बोर्ड हुआ करता था इसका काम था ट्रेड एंड कॉमर्स, ठीक है। ट्रेड एंड कॉमर्स मतलब जो ट्रेड हुआ करता था, जो सामान का आवागमन होता था शहर के अंदर, शहर से कोई सामान बाहर जाता है, ठीक, तो उससे रिलेटेड जो भी टैक्स कलेक्शन या जो भी चीजें होती थी वो कौन सा बोर्ड करता था, फोर्थ बोर्ड, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें पांचवा बोर्ड जो हुआ करता था ये मैन्युफैक्चरर्स का सुपरविजन करता था। मतलब उस टाइम पर जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज या उद्योग वगैरह हुआ करते थे उनका सुपरविजन करने का काम कौन करता था, फिफ्थ बोर्ड करता था, ठीक। और जो आखिरी बोर्ड हुआ करता था सिक्स्थ बोर्ड, ठीक है, ये बेसिकली तिथिस तिथिस को कलेक्ट करने का काम करता था उन गुड्स में जिसको सेल किया गया है। मतलब एक तरीके से मान लीजिए ये आज का जो सेल टैक्स है, ठीक है, या आज की डेट में हम बात करें जीएसटी है, ठीक, आज की डेट में जो हमारे यहाँ जीएसटी है वो उस टाइम पर क्या हुआ करता था, उसको तीथिस बोलते थे, ठीक है। और ये क्या होता था, टैक्स होता था, जो भी सामान सेल किया जाता था शहर में, जो भी सामान बिकता था उसके ऊपर ये टैक्स लगाया जाता था, ठीक, तो ये जो आज का जीएसटी है वैसे ही ये काम करता था सिक्स्थ बोर्ड। तो इस तरीके से पूरे म्यूनिसिपल, पूरे शहर को कंट्रोल करने के लिए, पूरे शहर का एडमिनिस्ट्रेशन देखने के लिए छह बोर्ड्स में बांटा गया था। और टोटल म्यूनिसिपल कमीशन में आपको याद रखना है कितने मेंबर्स हुआ करते थे, टोटल थर्टी मेंबर्स। थर्टी मेंबर्स को छह बोर्ड्स में बांटा गया और five members each according to Megasthenes. ये इंडिका से लिया गया है जिसमें उन्होंने पूरे पाटलिपुत्र के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बताया था। ठीक, अब इसके बाद अगर हम बात करें तो Kautilya ने भी अपनी किताब में म्यूनिसिपल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बताया था। ठीक है, ये सिर्फ आपको नॉलेज के लिए याद रखना है कि Kautilya ने अपनी किताब Arthashastra में भी म्यूनिसिपल ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में बताया था। लेकिन ये जो थर्टी मेंबर्स, सिक्स बोर्ड्स, पांच मेंबर्स ईच, ये सारी चीजें ली गई हैं, ये मेगस्थनीज की इंडिका से ली गई। ठीक, इसके बाद अगर हम बात करें अंडर नगरका, ठीक है, ये जो नगरका है, ठीक है, नगरका में दो ऑफिसर्स हुआ करते थे, एक था स्थानिका और एक था गोपा। ठीक है, ये दो ऑफिसर्स हुआ करते थे, स्थानिका और गोपा। ठीक है, ठीक है, ये नगरका में जो था ये दो ऑफिसर्स हुआ करते थे, स्थानिका और गोपा। ठीक है, इनका काम बेसिकली यही होता था कि जो भी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन हो रहा है उस सारी चीजों को मेंटेन करने का काम, वो सारी चीजों को मेंटेन करने का काम, मतलब एक तरीके से ये जो छह बोर्ड बने हैं इनका पूरा रख रखाव करने का काम या प्रॉपर तरीके से इनमें काम हो रहा है नहीं हो रहा है ये देखने का काम किसका हुआ करता था, स्थानिका और गोपा का। ठीक है, और ये हर नगर में हुआ करते थे। ठीक, तो ये था म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन मौर्य का। ठीक, तो आपको समझ में आया म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन क्या था। सबसे पहले तो एक म्यूनिसिपल कमीशन था जिसमें थर्टी मेंबर्स हुआ करते थे, इसमें टोटल छह बोर्ड थे, फाइव मेंबर्स ईच के। ठीक, इसके बाद फिर हर बोर्ड का अपना एक पर्टिकुलर काम हुआ करता था, अपन ने देखा फर्स्ट से लेकर के सिक्स तक। ठीक, इसके बाद अगर हम बात करें तो Kautilya ने भी अपने म्यूनिसिपल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बताया था और इन सारी चीजों का जो रख रखाव करने का काम करते थे वो करते थे स्थानिका एंड गोपा। ठीक, तो ये था पूरा म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक, तो आपको समझ में आया म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन, ये सारे पॉइंट्स जो हैं आप नोट कर लीजिएगा। इसके बाद जो मैंने आपको बताया था Paura Janpada के बारे में, ठीक, तो अब हम पढ़ते हैं Paura Janpada क्या हुआ करती थी ये। ठीक है, मैंने आपको बताया कि ये जो Paura Janpada के जो लीडर्स हुआ करते थे ये मौर्य के Mantri Parishad का भी मेंबर्स हुआ करते थे। ठीक है, तो ये बेसिकली Paura Janpada हुआ क्या करती थी, ठीक है, देखिए Paura Janpada बेसिकली एक असेंबली हुआ करती थी। क्या हुआ करती थी ये, एक असेंबली। ठीक है, जो शहरों में जो लोग रहते थे, ठीक है, या देश में जो लोग रहते थे उनकी एक असेंबली हुआ करती थी जिसको Paura Janpada कहते थे। ठीक, तो ये बेसिकली किसके लोगों की हुआ करती थी, जो शहरों में रहा करते थे। ठीक है, शहरों में या देश में जो रहा करते थे लोग, उनकी एक असेंबली हुआ करती थी जिसका बोला जाता था Paura Janpada. और बेसिकली ये एक एडवाइजरी बॉडी हुआ करती थी। ठीक है, इसके क्या-क्या फंक्शंस हुआ करते थे वो सारे Arthashastra में दिए हुए हैं।
ठीक है, अर्थशास्त्र में मेंशन किए हैं इनके क्या फंक्शंस हुआ करते थे। Paura Janapada बेसिकली एडवाइजरी बॉडी हुआ करती थी जो एडवाइस देने का काम करती थी, ठीक है। इसके अलावा इनके कुछ और काम भी हुआ करते थे, जैसे सोशल वर्क इनका हुआ करता था कि भाई गरीबों के लिए और जो हेल्पलेस हैं उनके ए, मतलब उनके रिलीफ के लिए काम किया जा सके। तो Paura Janapada का काम ये भी होता था कि जो सोशल वर्क है, ठीक है, वो किया करते थे गरीबों के लिए, जो हेल्पलेस हैं उनके लिए, ठीक। तो ये काम Paura Janapada का हुआ करता था। इसके अलावा बात करें तो कोई नया टैक्स अगर लगाना है, ठीक है, अगर कोई नया टैक्स लगाना है, ठीक है, तो राजा को एडवाइस कौन देता था? Paura Janapada के लोग देते थे कि अगर कोई नया टैक्स इंट्रोड्यूस करना है, ठीक, या फिर किंग का अपोज करना है, ठीक, अगर उन्होंने कोई अनरीजनेबल टैक्स लगा दिया, ठीक है, या किसी को इलीगल पनिशमेंट इंपोज कर दी, ठीक है, मतलब अनरीजनेबल कोई भी टैक्स लगा दिया तो उस टाइम पर राजा का अपोज करने का काम भी कौन किया करता था? Paura Janapada किया करता था। तो नया टैक्स प्रणाली अगर लागू करनी हो तो भी Paura Janapada की सलाह ली जाती थी, और अगर राजा ने कोई अनरीजनेबल टैक्स लगा दिया या कोई इलीगल पनिशमेंट दे दी तो उनका विरोध करने का काम भी कौन किया करता था? Paura Janapada किया करता था, ठीक। तो आपको समझ में आया Paura Janapada क्या था। एक तो सबसे पहले तो ये असेंबली थी एक लोगों की, ठीक है। इसके अलावा इनका काम था सोशल वर्क था इनका, लो, गरीब लोगों को और जो हेल्पलेस लोग हैं उनकी सहायता करना, और ये राजा को भी एडवाइस दिया करते थे टैक्सेस से रिलेटेड, और राजा का अपोज भी किया करते थे अगर उसने कोई अनरीजनेबल टैक्स या इलीगल पनिशमेंट इंपोज कर दी। क्लियर? तो ये हुआ करता था Paura Janapada के बारे में, ठीक। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। इसके बाद जो हम आते हैं वो आते हैं डिस्ट्रिक्ट और विलेज एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर। देखिए अभी तक हमने जो एक तरीके से कहा जाए तो नगर का एडमिनिस्ट्रेशन, म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन पूरी तरीके से देखा था, ठीक। अब उस नगर के अंदर कुछ जिले हुआ करते थे, कुछ गांव हुआ करते थे, तो जो डिस्ट्रिक्ट और विलेज हुआ करती थी उसका एडमिनिस्ट्रेशन किस तरीके से होता था, ठीक। तो अगर हम बात करें तो जो अगर हम रेवेन्यू की बात करें, ठीक है, अगर हम वहां से टैक्स लेने की बात करें या हम जनरल एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें, जैसे मेंटेनेंस ऑफ बाउंड्रीज, बाउंड्री को मेंटेन करना, सेल करना, मॉर्गेज करना, डिस्ट्रिक्ट की सेंसस बनाना, ये सारा काम कौन करते थे? मैंने आपको बताया था दो ऑफिसर्स हुआ करते थे नागरिका में, एक था स्थानिकास और एक था गोपास, ठीक है। तो इनका काम ये हुआ करता था, ठीक। इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो पूरे एडमिनिस्ट्रेशन की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट हुआ करती थी वो विलेज हुआ करती थी। देखिए आज की डेट में भी अगर हम बात करें ना तो हमारा जो एडमिनिस्ट्रेशन की जो सबसे छोटी यूनिट है वो विलेज है, ठीक। देखिए सबसे पहले क्या होता है, गांव होता है, ठीक है। गांव, कई सारे गांव मिलकर के क्या बनाते हैं, एक तहसील बनाते हैं। कई सारी तहसीलें मिलके क्या बनाती हैं, एक डिस्ट्रिक्ट बनाती हैं। कई सारी जो जो डिस्ट्रिक्ट्स होती हैं वो मिलके क्या बनाती हैं, डिवीजन बनाती है, जिसे हम संभाग कहते हैं।
ठीक, तो आज भी सिस्टम वैसा ही है, ठीक है, जैसा पहले हुआ करता था। इनके समय में भी जो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट हुआ करती थी वो विलेज हुआ करती थी और उसका जो हेड हुआ करता था उसको बोलते थे ग्रामिका। ठीक, तो याद रखना है आपको, जो इसका हेड हुआ करता था वो किसको, वो क्या बोला करते थे, उसको ग्रामिका बोला करते थे। तो ये सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट हुआ करती थी। ठीक, और इनका काम बेसिकली हो क्या कर, हुआ क्या करता था, ये क्या करते थे, ऑफिशियल्स को, जो गवर्नमेंट के जो ऑफिशियल्स थे उनको असिस्ट किया करते थे in disposing of petty disputes arising in the village. देखिए, अगर आप गांव वांव में कोई, अगर मान लीजिए कि कुछ डिस्प्यूट हो गया, ठीक, अब ऐसा तो है नहीं कि हर चीज में जो Mantri Parishad है वो जाएगी, तो वहां पर क्या किया करते थे, विलेज का एक हेड बना दिया करते थे ग्रामिका, जिसका काम ये होता था कि वो जो गवर्नमेंट हुआ करती थी उसको हेल्प किया करता था ताकि ये डिस्प्यूट्स को वो अपने ही लेवल पर सॉल्व कर सके। ठीक है, तो ये डिस्ट्रिक्ट और विलेज एडमिनिस्ट्रेशन था। मैंने आपको बताया विलेज जो थी वो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट थी, ठीक, जिसका हेड कौन हुआ करता था, ग्रामिका हुआ करता था। क्लियर हुआ ये? ठीक, और इनको असिस्ट कौन करते थे, इनको ये गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को असिस्ट करते थे ताकि विलेज में जो पेटी डिस्ट्रीब्यूट डिस्प्यूट है, ठीक है, उसको खत्म किया जा सके। क्लियर, ये चीज क्लियर हुई आपको? ठीक, अब इनके समय में MAURYAN ADMINISTRATION में एक और बहुत इंपॉर्टेंट सिस्टम हुआ करता था जिसे आज की डेट में हम इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट कहते हैं, एस्पियोनेज सिस्टम। ठीक, देखिए एस्पियोनेज सिस्टम बेसिकली कौन लाए थे, Kautilya लाए थे। ठीक, Kautilya का यह मानना था कि अगर हमें अपने साम्राज्य की सुरक्षा करनी है तो हमारे आस पड़ोस के साम्राज्य या हमारे दुश्मन साम्राज्य में क्या चल रहा है इसकी जानकारी हमें होना जरूरी है। जैसे आज की डेट में हमारे देश में इंटेलिजेंस सिस्टम, बाहरी आक्रमण से बचाने के लिए, तो उनका काम बेसिकली क्या होता है कि कोई भी बाहरी आक्रमण अगर हो रहा है तो उसके पहले ही हमें सूचित कर दिया जाए। जैसे आज की डेट में हमारे इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट की बात करें तो बाहरी आक्रमण से बचाने के लिए रॉ है, जिसको हम रिसर्च एंड एनालिसिस विंग कहते हैं, और अगर हम इंटरनल डिस्प्यूट की बात करें तो उसके लिए आईबी है, जिसको हम इंटेलिजेंस ब्यूरो कहते हैं। ठीक, तो इंटेलिजेंस ब्यूरो और रॉ का काम भी यही हुआ करता है कि भाई ये एक तरीके से क्या किया जाता है, दुश्मन राज्य में जाके जासूसी करते हैं जिससे वहां से इंफॉर्मेशन जो है वो निकाली जा सके। तो ये जो जासूसी वाला सिस्टम रहा है इसी को बोला जाता है एस्पियोनेज सिस्टम। ठीक, और ये Kautilya ने किया था। तो Kautilya ने अपने समय में बहुत ज्यादा एम्फेसाइज इसको दिया ताकि ये अपने देश की सुरक्षा कर सकें, स्टेट में स्टेबिलिटी ला सकें, उनकी एफिशिएंसी बढ़ा सकें, उनका प्रोग्रेस कर सकें। ठीक है, क्योंकि क्या होता था उस टाइम पर भी जो दुश्मन राज्य हुआ करते थे उनसे खतरा हुआ करता था कि वो कब अटैक कर दें, क्या कर दें, तो उसके लिए ये इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट बनाया गया था। इसके अलावा इसमें जो बेसिकली फीमेल्स का बहुत ज्यादा यूज किया जाता था। देखिए मैंने आपको बताया कि जो जासूस हुआ करते थे जिनको हम स्पाइस कहते हैं, ठीक, आज अगर हम बात करें तो हमारे रॉ के भी कई सारे एजेंट्स हैं जो अलग-अलग देशों में काम कर रहे हैं, ठीक। तो उनका काम क्या होता है कि वहां से वाइटल इंफॉर्मेशन लेकर के और देश में लोगों को प्रोड्यूस करना। तो उस टाइम पर भी ये जासूस हुआ करते थे और बेसिकली ये महिलाएं हुआ करती थी। इनके टाइम पे MAURYAN ADMINISTRATION में महिलाओं को अपॉइंट किया जाता था बड़े पैमाने पर जासूसी करने के लिए, ठीक। क्योंकि कई बार महिलाएं जो होती थी वो अपनी खूबसूरती से, ठीक है, कई बार दुश्मन देश के राजाओं को अगर कुछ हानि पहुंचानी है या उनके किसी बड़े एडमिनिस्ट्रेटर को कुछ करना है तो उस टाइम पर भी ये क्या हुआ करता था, स्पाइस फीमेल हुआ करती थी, ठीक है, जिनका काम होता था कि सारी इंफॉर्मेशन निकालना और वक्त आने पर जो है वो दुश्मन देश को नुकसान पहुंचाना, ठीक। तो ये स्पाइस के रूप में काम करती थी, ठीक है। फॉरेन कंट्रीज में इनको विदेश भेजा जाता था। फॉरेन कंट्रीज मतलब उस टाइम पर जो MAURYA DYNASTY के बाहर जो डायनेस्टी हुआ करती थी, तो वहां पर उनको जासूस के रूप में भेजा जाता था, डिप्यूट किया जाता था, ताकि वहां से कुछ वाइटल इंफॉर्मेशन वो लेकर के आए। क्लियर हुआ ये? तो ये हुआ करता था एस्पियोनेज सिस्टम, या जिसे आज कहा जाए इंटेलिजेंस सिस्टम, ठीक है। तो ये उस टाइम पर मौर्य साम्राज्य में इंटेलिजेंस सिस्टम हुआ करता था, ठीक। अब इसके बाद जो आता है सबसे इंपॉर्टेंट वो है मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन, ठीक। अब देखिए, हम सब जानते हैं कि जो मौर्य साम्राज्य था इसकी सेना जो थी वो बहुत बड़ी थी, ठीक। मौर्य की जो सेना थी वो बहुत बड़ी थी। अब जाहिर सी बात है जब आपकी सेना बहुत ज्यादा बड़ी होती है तो उसको मेंटेन करने के लिए भी आपको एक ऑर्गेनाइजेशन बनाना पड़ता है, उसको मेंटेन करने के लिए। जैसे आज की डेट में भी अगर हम देखें तो हमारे यहाँ आर्मी को कंट्रोल करने के लिए, नेवी को कंट्रोल करने के लिए, एयरफोर्स को कंट्रोल करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया है, ठीक, जो उनको कंट्रोल करता है। जैसे आर्मी चीफ हो गए, नेवी चीफ हो गए, एयरफोर्स चीफ हो गए, ठीक। तो इनका काम क्या है, कंट्रोल करना। तो वैसे ही उस टाइम पर भी इतनी बड़ी सेना को कंट्रोल करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया, मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन, ठीक। अब जैसा मैंने आपको बताया कि यहां पर एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था, ठीक है, जिसका नाम दिया गया वॉर ऑफिस। क्या दिया गया? वॉर ऑफिस। मतलब यहां पर भी एक वॉर ऑफिस हुआ करता था और इनके भी वॉर ऑफिस में तीस मेंबर हुआ करते थे, ठीक। इनके भी वॉर ऑफिस में क्या हुआ करते थे, तीस मेंबर हुआ करते थे। अभी जब मैं आपको म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ा रहा था तब मैंने आपको बताया था कि म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन में भी जो म्यूनिसिपल कमीशन होता था उसमें तीस मेंबर हुआ करते थे। तो ऐसे ही जो मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन था, ठीक है, इसमें भी क्या हुआ करते थे, तीस मेंबर्स हुआ करते थे और इनको भी छह बोर्ड में बांटा गया, ठीक, सिक्स बोर्ड्स में बांटा गया था और हर बोर्ड में कितने मेंबर्स थे, पांच मेंबर्स, ठीक। तो ये जो फिगर है वो बिल्कुल सेम था, ठीक। तीस मेंबर्स हुआ करते थे जिसमें से छह बोर्ड हुआ करते थे और छह बोर्ड में कितने मेंबर्स हुआ करते थे, पांच मेंबर्स हुआ करते थे। तो ये अलग-अलग, देखिए आर्मी में भी जो क्या था, मिलिट्री में भी अलग-अलग चीजें थी, ठीक है। अब जैसे हम बात करें तो मौर्य के पास नेवी भी हुआ करती थी। फिर इसके बाद करें तो इनके पैदल सैनिक हुआ करते थे जिसको इन्फेंट्री कहते हैं, फिर घुड़सवार सैनिक हुआ करते थे जिनको कैवलरी कहते हैं, फिर इनके पास रथ हुआ करते थे जिनको चैरियट्स कहते हैं, और इनके पास हाथी भी हुआ करते थे। तो हर चीज को मैनेज करने के लिए अलग बोर्ड बनाया गया, ठीक। तो जो आर्मी थी, ठीक है, मिलिट्री जो थी, उसमें जो अलग अलग पार्ट्स थे उन सबको मैनेज करने के लिए अलग अलग एडमिनिस्ट्रेशन बनाया गया था। तो अगर हम बात करें तो मौर्य की जो आर्मी थी वो बहुत बड़ी थी, बहुत एफिशिएंट थी, ठीक है, और वेल इक्विप्ड आर्मी थी, ठीक है। तो इसी कारण से यहाँ पर जो था एक वॉर ऑफिस बनाया गया जिसमें थर्टी मेंबर्स हुआ करते थे, ठीक है, और इसको छह बोर्ड में बांटा था, फाइव मेंबर्स ईच, ठीक। अब अगर हम बात करें सबसे पहला बोर्ड जो होता था वो नेवी से डील करता था, ठीक। जो सबसे पहला बोर्ड जो हुआ करता था वो किससे डील करता था, नेवी से डील किया करता था। उसके बाद अगर हम सेकंड बोर्ड की बात करें तो ये ट्रांसपोर्ट से डील किया करता था। ट्रांसपोर्ट मतलब ये जो मिलिट्री ट्रक वगैरह होते हैं, सारी चीजें वगैरह होती हैं, सामान को इधर से उधर भेजना, ठीक, ये बेसिकली इसका काम जो किया करता था वो सेकंड बोर्ड किया करता था, ठीक। तो पहला बोर्ड क्या करता था, नेवी का काम, और सेकंड बोर्ड क्या किया करता था, ट्रांसपोर्ट का काम। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो तीसरा बोर्ड हुआ करता था, ये मैंने आपको बताया पैदल सैनिक, इन्फेंट्री, ठीक है, इतनी बड़ी इन्फेंट्री हुआ करती थी तो उनको भी मेंटेन करने के लिए तीसरा बोर्ड था। फिर इसके बाद अगर हम चौथे बोर्ड की बात करें तो ये कैवलरी को डील करते थे। कैवलरी मतलब अपने घुड़सवार, ठीक, जो घुड़सवार हुआ करते थे उनको मैनेज करने का काम कौन किया करता था, फोर्थ बोर्ड किया करता था। इसके बाद अगर हम फिफ्थ बोर्ड की बात करें तो ये वॉर चैरियट्स, चैरियट्स का मतलब जो अपना रथ हुआ करते थे, ठीक है, तो ये जो युद्ध के रथ हुआ करते थे इनको मेंटेन करने का काम कौन किया करता था, फिफ्थ बोर्ड किया करता था। और इसके बाद जो लास्ट बोर्ड है सिक्स्थ बोर्ड, इनका काम था जो हाथी हुआ करते थे सेना में, ठीक। आपको पता होगा, मैंने आपको बताया था नंद वंश की अगर हम बात करें तो नंद वंश में तो तीन हजार हाथी थे, लेकिन अगर हम मौर्य साम्राज्य की बात करें तो इनमें तकरीबन नौ हजार हाथी हुआ करते थे। इतनी बड़ी संख्या में हाथी हुआ करते थे मौर्य साम्राज्य, ठीक, मौर्य की सेना में, ठीक। तो एक सेपरेट बोर्ड जो हुआ करता था वो हाथियों के लिए भी हुआ करता था। क्लियर हुआ आपको ये, ठीक। तो मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन में भी तीस मेंबर हुआ करते थे, छह बोर्ड बनाए गए थे अलग अलग चीजों के लिए। पहला बोर्ड नेवी के लिए था, दूसरा ट्रांसपोर्ट, तीसरा इन्फेंट्री, चौथा कैवलरी, पांचवा वॉर चैरियट्स और छठा एलिफेंट। तो ये हुआ करता था इसका मौर्य का मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक। अब यहां पर एक छोटा सा टॉपिक बच गया है एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स। ये आपको याद रखना है बस कि किस यूनिट के हेड को क्या बोला जाता था, ठीक, जैसे अगर आप आज की बात करें, ठीक, तो जो हुआ करता था, जैसे अगर हम आज की बात करें, गांव की अगर हम बात करें, ठीक है, तो गांव में आज गांव के हेड को क्या बोला जाता है, सरपंच बोला जाता है। ठीक, फिर ऐसे ही डिस्ट्रिक्ट का भी एक हेड होता है। ठीक, ऐसे ही डिवीजन का एक हेड होता है जिसको हम कमिश्नर कहते हैं। डिस्ट्रिक्ट का हेड जो होता है उसको कलेक्टर बोला जाता है। ठीक, तो ऐसे ही क्या है, अलग-अलग यूनिट्स में जो हुआ करते थे वो हुआ करते थे। तो अगर हम बात करें यहाँ पर चार एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स थी, ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। ठीक, चार एडमिनिस्ट्रेटिव हुआ करती थी। इसमें जो सबसे नीचे लेवल पर होती थी वो थी ग्राम। ठीक है, सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट हुआ करती थी और इसका जो हेड हुआ करता था उसको बोलते थे ग्रामीणिका। ठीक, उसको क्या बोलते थे, ग्रामणिका। ठीक, अब ये जो संग्रहणा हुआ करती थी ये कई सारे गांवों को मिलके बनती थी, मतलब कई सारे गांवों को मिला करके एक जो बनाया जाता था संग्रहणा, उसका जो हेड हुआ करता था वो हुआ करता था गोपा। जैसे आज की डेट में हम देखते हैं तहसील, ठीक, कई सारे गांवों को मिला के क्या बनाई जाती है, एक तहसील बनाई जाती है, और उस तहसील का या एक हम कहें संग्रहणा का जो हेड हुआ करता था वो कौन हुआ करता था, गोपा। ठीक, इसके बाद कई सारी तहसील मिलके एक डिस्ट्रिक्ट बनाती हैं जिसको उस टाइम पर कहा जाता था विषया। ठीक, विषया बोला जाता था। ठीक है, तो आपको ये याद रखना है। ठीक, तो उस टाइम पर जो डिस्ट्रिक्ट्स हुआ करती थी उनको क्या बोला जाता था, विषया बोला जाता था, और उनके जो हेड हुआ करते थे उनको बोला जाता था Pradeshika या राजुका। ठीक, तो Pradeshika या राजुका बोला जाता था किसके हेड को, जो आपके डिस्ट्रिक्ट के हेड हुआ करते थे। और फिर कई सारी डिस्ट्रिक्ट्स मिलके क्या बनाती थी, एक डिवीजन बनाती थी जिसको हम क्या बोलते हैं, चक्र। तो उस टाइम पर जो सबसे बड़ा जो हुआ करता था डिविजनल हेड वो चक्र हुआ करता था, और उसका जो हेड होता था वो या तो कुमारा होता था या Rashtrapal. ठीक, Rashtrapal हुआ करता था। ठीक, यहां पर आकर के हमारा पूरा MAURYAN ADMINISTRATION खत्म होता है। आई होप कि आपको MAURYAN ADMINISTRATION बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मैंने बहुत सिंपल भाषा में आपको समझाया। सबसे पहले हमने देखा कि किस तरीके से उनका एडमिनिस्ट्रेशन हुआ करता था, हमने Mantri Parishad देखे, Bureaucracy, Provincial Government किस तरीके की थी, उनका म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, डिस्ट्रिक्ट, विलेज एडमिनिस्ट्रेशन, फिर इसके बाद हमने उनका Paura Janapada के बारे में पढ़ा, मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन देखा और अंत में एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स। देखिए ये सारे पॉइंट्स आप नोट कर लीजिएगा, एक एक पॉइंट जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, यहाँ पर आकर के आज हम अपनी क्लास को स्टॉप करते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्लास में जो हम देखेंगे वो इनकी सोशल कंडीशन देखेंगे कि सोशल कंडीशन Mauryan Empire के टाइम पे कैसी थी, और हम इनकी इकोनॉमिक कंडीशन देखेंगे। ठीक, तो नेक्स्ट क्लास में जो नेक्स्ट पार्ट में होगा, ठीक है, उसमें हम सोशल और इकोनॉमिक कंडीशंस देखेंगे। तो आई होप कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर आपको फिर भी कोई डाउट उठ रहा है तो प्लीज़ प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए, मैं जितना जल्दी से जल्दी होगा उसका रिस्पॉन्स आपको दूंगा। अदरवाइज हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर कीजिए। So guys thank you, have a good day, जय हिंद, नमस्कार।